हम लोग देखेंगे कि जो हमारी इंसुलेटर्स होता है, जो हमारी 11 केवी की लाइन में या आपकी जो है 33 केवी की लाइन में जो है कौन-कौन से इंसुलेटर जो है यूज़ किए जाते हैं, वो सारे इंसुलेटर जो है यहाँ पर आपको जो है देखने को मिलेगा। मैं आपको सारे जो है एक एक करके दिखाऊंगा और उसके बारे में कुछ जानकारी भी जो है आज के इस वीडियो में मैं देने वाला हूँ। तो जो हमारी 11 केवी की लाइन होती है और जो हमारी 33 केवी की लाइन होती है, तो वहाँ पर जो है आपको दो टाइप के इंसुलेटर जो है देखने को मिलेंगे। पहला है हमारा पिन इंसुलेटर और दूसरा है हमारा डिस्क इंसुलेटर। ये हमारा पिन इंसुलेटर है जो कि 11 केवी की लाइन में जो है यूज़ किया जाता है। यह पिन इंसुलेटर आपका पोर्सिलेन मटेरियल का बना है। जैसा कि आप देख सकते हैं इसका जो कलर है वो ब्राउन है।
अगर आप बात करें कि इसमें क्या-क्या चीज़ आपको थोड़ा समझना चाहिए, तो जो आपको कंडक्टर जो यहाँ पर इसमें जो इस इंसुलेटर के हेल्प से जो स्ट्रिंग किया जाता है, तो कंडक्टर क्या किया जाता है, यहाँ पर कंडक्टर आपका यहाँ से क्रॉस होता है, इस तरीके से कंडक्टर क्रॉस होता है। और ये जो आपका पहला घाट दिख रहा है, ठीक है, तो यहाँ पर जो है इन उसी कंडक्टर के वायर से जो है यहाँ पर वाइंडिंग की जाती है ताकि जो है कंडक्टर जो है इस इंसुलेटर पे अच्छी तरीके से फिक्स रहे और ये कंडक्टर आपका इधर उधर मूव ना करे। तो ये आपका था पिन इंसुलेटर जो कि 11 केवी की है, ठीक है। और ये आपको दिख रहा हो, इसे क्या बोलते हैं, ये आपकी रेन शीड है। रेन शीड क्या करता है, जैसे कि बरसात के मौसम में तो पानी पड़ेंगे, पानी पड़ेगा बट क्या होगा, इस पर जमेगा नहीं, इस इंसुलेटर पे कोई लेयर नहीं बनेगा पानी का, वो करके अपना नीचे गिर जाएगा। तो यहाँ पर पानी का जमाव ना हो इसलिए जो है रेन शीट शेप का जो है इसको बनाया जाता है। और अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्या-क्या चीज़ लिखी रहती है, जैसा कि आपको दिख रहा है, यहाँ पर क्या दिख रहा है, I C P L Indian cane power जो भी, ठीक है। और ये आप देख सकते हैं इसकी क्या दी हुई डेट दी हुई, मैन्युफैक्चरिंग डेट दी हुई है। और ये क्या दिया हुआ, कितने केन का है, 5 केन का मतलब 5 किलो न्यूटन का इसकी मैकेनिकल स्ट्रेंथ बता रही है। तो इंटरव्यूज़ में भी पूछे जाते हैं कि कौन से इंसुलेटर जो है आपके 11 केवी की लाइन में यूज़ की जाती है, तो ये आपका पिन इंसुलेटर यूज़ किए जाते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कितने केन का यूज़ करते हैं, तो आप देख सकते हो 5 के एन, मतलब इसकी मैकेनिकल स्ट्रेंथ की बात हो रही है, तो ये आपका क्या हो गया, 5 के एन हो गया, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं इसी तरीके से आप अगर मुझे 33 केवी की लाइन में इंसुलेटर यूज़ होंगे तो वहाँ पर भी आपके जो है पिन इंसुलेटर जो है यूज़ होंगे। इसके साइज़ देख सकते हैं, ये छोटा है, ये थोड़ा बड़ा है। अगर हम यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर भी इसी तरीके से यहाँ पर भी कंडक्टर लगेंगे, उसके बाद यहाँ पर भी इसकी उसी कंडक्टर से इसको जो अच्छी तरीके से वाइंडिंग कर दिया जाएगा इस ग्रुप्स पे, ठीक है। तो ये थी, तो इसकी साइज़ बड़ा है, आप देख सकते हो काफ़ी बड़ा है।
इसके अकॉर्डिंग ये बड़ा है। उसके बाद अगर हम बात करें इसका भी मैकेनिकल स्ट्रेंथ, यहाँ पर से भी जो है आपके इंटरव्यूज़ में जो है क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए, ये जो आपकी टेन के एन का, हमारे जो इलेवन के वी का था वो फाइव के एन का, और ये हमारा क्या हो गया टेन के एन का, ठीक है। तो ये टेन के एन का होता है, जस्ट डबल होता है थर्टी थ्री के वी में। ये चीज़ें याद करना है, याद भी रखना है, क्योंकि इंटरव्यूज़ में यहाँ से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इंसुलेटर के मैकेनिकल स्ट्रेंथ के बारे में पूछे जाते हैं कि कितने के एन के होते हैं, ठीक है। तो ये थे आपके जो है इलेवन के वी के लिए पिन insulator और आपके थर्टी थ्री के वी की लाइन के लिए जो हमारा पिन insulator यूज़ करता है। कि जो हमारे इंसुलेटर्स होते हैं, जो हमारे पिन insulator होते हैं, उसको हम लोग जो है कहाँ पे फिट करते हैं, हमारा एक वी क्रॉस आर्म होता है, मैंने बताया भी, तो ये देख सकते हैं ये कि आपका वी क्रॉस आर्म है। इसी वी क्रॉस आर्म पे क्या होते हैं हमारे इंसुलेटर्स जो है, चाहे आपकी थर्टी थ्री के वी की हो, चाहे आपकी इलेवन के वी की लाइन में हो, तो इस वी क्रॉस आर्म पे ही ये हमारे insulator जो है पिन insulator वो फिक्स किए जाते हैं।
और जो हमारे डिस्क insulator होते हैं वह चार पीस के सेट में आते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ये क्या हमारा डिस्क insulator है, जो कि 11 केवी और 33 केवी की लाइन में जो है यूज़ किए जाते हैं। यह चारों डिस्क insulator जो है एक दूसरे से अटैच होते हैं। यहाँ से आप इस डिस्क insulator को अलग भी कर सकते हैं। तो जो हमारी डिस्क insulator होती है वह 11 केवी की लाइन में जो है यूज़ होते हैं, जहां पर जो है आपका 11 केवी की डीपी होगी, मतलब ड्यूल पोल होगी। तो जो हमारी 11 केवी की लाइन में जो डिस्क insulator यूज़ होते हैं वह 45 केन वाली होती है। प्रत्येक फेज के लिए जो हम लोग एक एक डिस्क insulator लगाते हैं। अगर हम बात करें 33 केवी की लाइन में जहां पर आपका डीपी होगा वहां पर आपको डिस्क insulator जो है देखने को मिलेंगे। तो जो हमारी 33 केवी की लाइन में जो डिस्क insulator यूज होते हैं वह आपका 70 केन की होती है। अगर हम बात करें कि 33 केवी की लाइन में कितने डिस्क insulator लगेंगे, अगर आप 33 केवी की लाइन को डॉग कंडक्टर से स्ट्रिंग कर रहे हैं, खींच रहे हैं, तो वहां पर जो है आपका 70 केन का दो डिस्क insulator जो है आपके प्रत्येक फेज के लिए यूज किया जाएगा।
और अगर आप 33 केवी की लाइन को उल्फ कंडक्टर से स्ट्रिंग कर रहे हैं, खींच रहे हैं, तो जो है आपका 70 के एन का चार डिस्क insulator प्रत्येक फेज के लिए जो है यूज किया जाएगा।
मैं उम्मीद करता हूं आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और अपने इलेक्ट्रिकल फ्रेंड के साथ जो है शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिए। Thank you for watching my videos. Good luck and have a nice day.